नमस्कार दोस्तों, मैं rohansharma स्वागत करता हूं सभी का आपके अपने चैनल Jyotish and Vastu में। कैसे हैं आप सभी? आज हम यहाँ पर बात करने वाले हैं 24 अक्टूबर 2024 के बारे में। 24 अक्टूबर 2024 का ये दिन आप सभी के लिए क्या कुछ लेकर के आ रहा है, कौन-कौन सी वैदिक Remedies आप सभी के लिए आज के दिन में बहुत ज़्यादा अच्छी रहेगी, कैसे आप इस दिन को और ज़्यादा बेहतर बना सकते हैं, सारी जानकारी मिलेगी आपको इस वीडियो में। अंत तक देखिएगा ताकि कोई भी चीज़ आपसे मिस ना हो जाए। 24 अक्टूबर 2024 गुरुवार का दिन, आज का दिन बहुत बहुत ज़्यादा पॉजिटिव दिन है। आज एक तरफ गुरु पुष्य नक्षत्र संयोग यहाँ पर बना हुआ है। बहुत रेयर ऐसे समय आते हैं जब गुरु पुष्य नक्षत्र का योग बनता है और गुरु पुष्य नक्षत्र का फायदा कैसे उठाना है इसके लिए मैंने आपको एक डेडिकेटेड वीडियो ऑलरेडी दे दिया है। अगर आप सभी ने उस वीडियो को जाकर के नहीं देखा है तो आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप उससे जाकर के देख लीजिए और उसमें जो मैंने शुभ मुहूर्त दिया है उसका पूरा पूरा फायदा जरूर उठाइए, आपको अच्छे परिणाम जरूर देखने को मिलेंगे। आज गुरु पुष्य नक्षत्र संयोग के अलावा आज का दिन और भी ज़्यादा विशेष इसलिए भी है क्योंकि आज अहोई अष्टमी सेलिब्रेट करी जाएगी। अहोई अष्टमी एक बहुत महत्वपूर्ण दिन माना जाता है। इस दिन माताएं अपने बच्चों के स्वास्थ्य के लिए, बच्चों के करियर और भविष्य के लिए, बच्चों के आने वाले भविष्य को अच्छा बनाने के लिए, बच्चों की प्रगति और समृद्धि के लिए व्रत रखती है और पूजा करती है। आज का दिन आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा कि अपनी माताओं को धन्यवाद जरूर दीजिएगा कि वो इतना एफर्ट करती है आपके लिए और आपके अच्छे भविष्य की कामना के लिए, आपको अच्छा बनाने के लिए हमेशा वो तैयार रहती है। अहोई अष्टमी एक बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव दिन है। इस दिन माता अहोई की पूजा कर, करी जाती है और तारों को देख करके इस दिन को संपन्न किया जाता है। चंद्रमा को जल चढ़ा करके पूजा करी जाती है, तारों को जल चढ़ाया जाता है और संध्या समय पर भोग लगा करके पूजा अर्चना करने के बाद ही व्रत खोला जाता है। अगर आप सभी के यहाँ पर भी अहोई अष्टमी सेलिब्रेट करी जाती है तो बहुत अच्छी बात है, आप इसको फॉलो करिए। नहीं भी अगर करी जाती है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, आप व्रत अगर रखना चाहें तो ज़रूर रख सकते हैं। इसके अलावा आप माता रानी की आराधना करके, पूजा अर्चना करके तारों को अर्घ ज़रूर दीजिए। और तारों को अर्घ देने का जो सही समय है वो मैं आपको बता देता हूँ कि क्या समय है, वो आप नोट कर लीजिएगा ताकि उस समय पर आप तारों को अर्घ दे करके अपने दिन को, अपने इस समय को और आने वाले भविष्य को अच्छा बनाने का समय ज़रूर करते हैं।
कहते हैं कि अहोई अष्टमी के दिन तारों को ज़रूर देखना चाहिए और शुभ मुहूर्त में देखे गए तारे के साथ मांगी गई विश हमेशा पूरी होती है। अहोई अष्टमी के दिन चंद्रमा को जल ज़रूर चढ़ाना चाहिए। ऐसे समय पर चंद्रमा को जब जल चढ़ाते हैं और अपनी विश मांगते हैं तो आपको अच्छे परिणाम ज़रूर ज़रूर देखने को मिलते हैं। तो आज के दिन में तारों को देखने का समय जो रहेगा वो शाम को छः बजकर छः मिनट का समय रहेगा। शाम को छः बजकर छः मिनट के समय पर किसी भी तारे को आप आसमान में देखें और अपने बच्चों के लिए अच्छी प्रार्थना की कल्पना करें, आपको अच्छे रिजल्ट ज़रूर देखने को मिलेंगे। और चंद्रमा को अर्घ देने का समय जो रहेगा 24 अक्टूबर 2024 को रात्रि को ग्यारह बजकर पचपन मिनट पर चंद्रमा को अर्घ देने का समय रहेगा। चंद्रमा को अर्घ देने के लिए तांबे के लोटे में जल लीजिए और चंद्रमा को अर्घ दीजिए और उस समय पर आप अपने बच्चों के भविष्य के लिए प्रार्थना करें, आपको अच्छे परिणाम ज़रूर ज़रूर देखने को मिलेंगे। आज के दिन में आप सभी को अहोई माता जी का भोग जो आप लगाएंगे उस भोग में दूध, चावल या खीर आप बना करके, केसर युक्त खीर बना करके आप भोग लगा सकते हैं। मालपुए का भोग लगाया जाता है और इसके अलावा आप ड्राई फ्रूट्स को रख करके भी भोग लगा सकते हैं और उसके बाद अपने बच्चों को वो चीज़ खिलाएं, आपको अच्छे परिणाम ज़रूर देखने को मिलेंगे। आज के दिन में अगर आपका जन्मदिन है, आपकी एनिवर्सरी है, आपके जीवन का कोई भी विशेष महत्वपूर्ण दिन है, आप सभी को मेरी ओर से हार्दिक शुभकामनाएं। आने वाला साल आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण साल रहेगा। आने वाले साल में आप सभी को कई सारी अच्छी चीज़ें देखने को मिलेंगी, कई सारी अच्छी चीज़ें आप अर्जित करते हुए नजर आएंगे। इस तरह के योग बनते हैं। आप सभी अगर प्रॉपर्टी, गाड़ी खरीदना चाहते हैं, इसके लिए प्रयास शुरू कर दीजिए। और जैसे मैंने कहा, आज का तो दिन भी बहुत अच्छा है। आज के दिन भी आप सोना खरीद सकते हैं, वाहन खरीद सकते हैं, मकान के लिए कोशिश कर सकते हैं और आने वाले साल में भी आप अपनी इच्छाओं को पूरा ज़रूर कर सकते हैं। करियर में तरक्की के लिए और घर में मांगलिक आयोजनों के लिए भी आज का दिन बहुत अच्छा है। आपको अच्छे परिणाम ज़रूर ज़रूर देखने को मिल जाएंगे। अब बात करते हैं यहाँ पर आज के दिन में कौन सी राशि, नंबर और अल्फ़ाबेट के लिए दिन बहुत अच्छा रहेगा। राशियों में यहाँ पर बात करें तो आज के दिन में मेष राशि, वृश्चिक राशि, धनु राशि और मीन राशि के लिए समय काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। नंबर्स में नंबर एक, नंबर दो, नंबर तीन आपके लिए समय काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। अल्फ़ाबेट्स में देखा जाए तो अल्फ़ाबेट्स में ई, एच, एन, ओ, यू और जेड आप सभी को अच्छे परिणाम ज़रूर ज़रूर देखने को मिलेंगे। आज के दिन में गोल्डन विश टाइम जो रहेगा, ये तारों को देखने वाला समय ही गोल्डन विश टाइम बनेगा। दोपहर सॉरी शाम के समय में पाँच बजकर तीस मिनट से लेकर के छः बजकर तीस मिनट का जो समय रहेगा, ये आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा समय है। इस समय में आप कोई भी ज़रूरी कार्य करें, आपको अच्छे परिणाम ज़रूर देखने को मिलेंगे। आज के दिन में कलर कॉम्बिनेशंस की यहाँ पर बात करें तो येलो कलर को आप इस्तेमाल करें। येलो कलर को लेकर के आप आज आ, अपने दिन की शुरुआत करें। येलो कपड़े भी आप धारण कर सकते हैं, ये भी आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा।
आज हल्दी का टीका अपने माथे पर ज़रूर लगाइए। किसी भी विशेष कार्य से जब भी आप बाहर जाते हैं, अपनी माताजी को प्रणाम करके उनका आशीर्वाद लेकर के ही बाहर जाइए, ये भी आज आपके लिए अच्छा रहेगा। आज अपनी कुलदेवी की भी आराधना करें, अपनी कुलदेवी की पूजा करें, उन्हें याद करें और उनके सामने भी अपनी इच्छाओं को रखें, आपकी इच्छाएं ज़रूर पूरी होते हुए नजर आएगी। आज का दिन यहाँ पर देखा जाए तो वैदिक रेमेडीज़ में आपको ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः इस मंत्र का जाप ज़रूर करना चाहिए। कम से कम 21 बार आप इस मंत्र का जाप करें, ये आपके लिए बहुत बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा। आज के दिन में क्योंकि जैसे मैंने कहा गुरु पुष्य नक्षत्र यहाँ पर बना हुआ है और गुरु पुष्य नक्षत्र के साथ ही अहोई अष्टमी का एक संयोग भी यहाँ पर बन रहा है और इस वजह से आज के दिन में खरीदारी के लिए या किसी भी महत्वपूर्ण चीज़ को खरीदने के लिए समय बहुत अच्छा है। और जो जो चीज़ें मैंने अपने दूसरे वीडियो में बताई हुई है उसमें से कोई भी चीज़ आप खरीद लें, आपको अच्छे परिणाम ज़रूर देखने को मिलेंगे। क्योंकि आज के दिन में प्रॉस्पेरिटी झलकती है, आज के दिन में पॉजिटिविटी झलकती है। आज का दिन सक्सेस को इंडिकेट करता है, वेल्थ को इंडिकेट करता है, आप सभी की सुख और समृद्धि को इंडिकेट करता है। तो आप सभी की सुख और समृद्धि को बढ़ाने के लिए, अपने जीवन को आगे बनाने के लिए आप सभी को आज के दिन में जो एंजल नंबर इस्तेमाल करना है ये कौन सा है, प्लीज़ नोट कर लीजिएगा। आज का जो एंजल नंबर रहेगा four one five two six, four one five two six, बहुत बहुत ज़्यादा अच्छा नंबर है, बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव नंबर है। आज के दिन में ये आपकी प्रॉस्पेरिटी को बढ़ाएगा, आपकी वेल्थ को बढ़ाएगा, आपकी हेल्थ को अच्छा रखेगा, सुख और समृद्धि के रास्ते आपके लिए खोलता हुआ नजर आएगा और मन प्रफुल्लित होता हुआ आज ज़रूर नजर आएगा। आज का दिन आप सभी डेफिनेटली बहुत अच्छे से एंजॉय करते हुए नजर आएंगे। उम्मीद करता हूं आप सभी के लिए आज का दिन शानदार जाए और किसी भी तरह की कोई दिक्कत, कोई परेशानी आपको देखने को ना मिले। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन पे आज के दिन में ज़रूर से क्लिक करिएगा और साथ ही साथ जहां जहां इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं ज़रूर से शेयर कर दीजिएगा ताकि दूसरे लोगों तक भी ये पहुंचे और वो भी इसका पूरा पूरा फ़ायदा ज़रूर उठा सके। धन्यवाद।